बड़ी महामारी के सामना कर रहा था उस वक्त पधान मंत्री गरीब कल्यान अन्न योजना से देश में 80 करोड लोगों को इसकी मदद हुई और जिस शेत्र जिस राज्य से मैं बिलॉंग करती हूँ पर 7 करोड से भी जादा अधिक लोगों को ये योजना का लाब मिला है तो उसके लिए मैं पंतबदान जी का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद करती हूँ अधिक महदे उजबला योजना के दिये जाने वाले फ्री गैस सिलिंडर के लाब भारत वर्ष में 14 करोड से भी जादा माताओं बेनों को इसका लाब मिला है और मेरे राज्य में महरास राज्य में 7 से भी जादा लाख मैलाओं को माताओं को इस चूला से राहत मिलिये और धुएं से साइट में रखके उन्हें घर तक ये फ्री सुविदाएं दिये उसके लिए उनका दिल से आप वहां से ऐसे करेंगे तो ऐसे लगे का समाप्त हो रहा है बहुत सारी चीजे हैं और करोणा के साथ साथ राज्य सरकार की लापरवाई और फेलियर के कारण के कारण लोगों को बहुत नुक्सान जेलना पड़ा है पीएम कैर फंट के माराश्ट में केंडर सरकार ने सबसे ज़ादा पीपी किट, बेंटी लेटर, अंबुलेंस, सैनिटाइजर, बैज, मास्क और 42, कोविड, करोना टेस्टिंग लैब और कई सारी सुविधाईं दी लेकिन हमारी राज्ज सरकार ने पीएम कैर फंट का सबसे ज़ादा विरोध किया, राज्ज के मुख्यमंतरी सहीत, सहेता नीधी बंद कर दी, पबलिक हेल्प के विशेर राज्ज के अंदर होते हैं, अंतरगत होते हैं, राज्ज सरकार से ज़ादा, केंडरे ने इसकी हमें बोलते रहें कि माजी कुटुम माजी जवाबदारी पर उन्होंने हमारी महारास्ट्र, हमारी जवाबदारी पूरे करोना पीरिड में एक भी टक्के नहीं ली, महारास्ट्र में सबसे ज़ादा जीवित हानी होने के साथ साथ, महारास्ट्र सरकार ने अपनी नाकामी चुपाने के लिए डेट रेट भी चुपाए हैं हमारे महाराष्ट्र में महाराष्ट्र की हेल्ट की परिस्तिती आज इतनी खराब है इसी का उधारन कुछ दिन पहले भी हमारे सभी के सामने आया है यौत्मा जिले में 12 बच्चों को पोलियो डोस की जगा पे सैनेटाइजर दोस दिया गया और उसके कुछ दिन पहले हमारे भंडारा जिले में हस्पताल में आग लगने से आईसियो में जहां अपनी माता हैं अपने बच्चों को पैदा होने के बाद इमीज एग वान डे के दो दिन के बच्चों को वहाँ पर रखके आईसियो में ठीक करने लेके गये थे वहां की हस्पताल की लापरवाई की वज़े से दस बच्चों की जिऊ के साथ खेलने का काम ये मुख्यमंत्री हमारे महरास्ट्र करते हैं और उसके कोई बयान नहीं करते उसकी सुविधा पर कोई बात नहीं करते ऐसी परिसीती हमारे महरास्ट्र में है महरास्ट् तरीके से इलाज हो रहा है उसके लिए मैं दिल से पदान मंत्री जी का धन्यवाद करती हूं नागपूर में सापीत एम्स के वज़े से जो लोग अच्छे इलाज के लिए मुंबई या हाइदरबाद जाते थे आज विधर्ब के अंदर जब एम्स आया है तो जितने भी डिस स्कीम के अंतरगत ऑपरेशन स्कीम के अंदर करवाए हैं मुझे प्रसन्नत आ है कि पंतवदान आवाज योजना के अंतरगत महराश्ट्र में 12 लाग परिवारों को इस योजना का लाब मिला है और इसमें मेरे जिल्ले में शहरी और ग्रामीन इलाकों में 50,000 लोगों को घर की वेवस्ता सुभीधाएं मिली हैं अदिक्ष मोहदे अदिक्ष मोहदे 2014 से 2019 तक महाराश्ट्र में कुरूशी संबंदित अनेक रांटीगारी निजने लिए गये थे जिस वजा से एक समय इरिगेशन में पीछे रहने वाला महाराश्ट्र माइक्रो इरिगेशन में टॉप फाइव में आता था पर ड्रॉप मोर क्रॉप स्कीम के आधार पर ध्यान में रखते हुए महाराश्ट्र में जल्युक्त शिवार इस सफल योजना को लागू किया गया और इसके अंतरगत 6 लाग से जादा प्रोजेक्स 22,000 गाओं में पूरे किये गए दुरभाग्य पूर उसे पहले स्टगिती देना है विरोधी पार्टी से आएंगे तो उनके कामों को स्टगिती देना है तो हमारे महाराश्ट्र की गवर्मेंट में ठाकरे सरकार की गवर्मेंट को स्टगिती सरकार करके नाम हमने दिया हुआ है उसका उधारन में आपको देती हूँ पिछली स जब उन्होंने जो जो योजना लाई अगर आप उनके नाम पढ़ेंगे देखेंगे तो लोगों को भी हैरानी होगी कि इतने बड़े प्रोजेक्ट को सगती कोई सरकार कैसे दे सकती है उसमें मुंबई मेट्रो की बारे में आप बात कर सकते हैं आरेकाट शेट, बुलेट ट्रेन, ग्राम सडक योजना, मराट वाड़ा, वाटर ग्रीट, सीम पेलोशिप, मुंबई पुने, हाइपर लूप, नगर विकास और ग्रामीन विकास की कई सारी लोग कल्यानकारी योज किसनाओं को स्तगिती दी है, जब दिवाली के दिन पूरा देश दिये से रोशन हो रहा था, तब महराश्व के किसान, किसान के घर में बे मौसम बारिश से हुए नुकसान की वज़े से अंधेरा था, जब मैंने विधायक रवी राना जी ने किसानों के मुआबजे देने क के लिए आवाज उठाई तब तानासाई सरकार ठाकरे सरकार ने सेकड़ किसानों के साथ विधायक राना जी को तीन दिन तक अरेश करके जेल में रखा, जब हम इस किसानों के साथ महरास्व के गवर्मेंन मुख्यमंत्री के पास जाकर निवेदन देने की विनंती कर रहे तो तानासाई सरकार ठाकरे सरकार ने हमें हमारे ट्रेन में और सेकड़ किसानों के साथ बीटेन करके हमें मुंबई पॉंचने नहीं दिया और एक सबसे अकमाल की बात लगती है लोग सबा में दिल को समर्थन करते हैं, राज्य सबा में वॉक आउट करते हैं, जब महरास् पर इनके फ्लोर लीडर जाके यहां के किसानों को गले लगाते हैं, तो मुझे लगता है यह दोगली सरकार, सिर्फ आखरी के दोई मिनिट है मैडम, सिर्फ आखरी के दोई मिनिट है, यह ठाकरे सरकार की राजनीती जो तरीके से दोगली चल रही है, ना यहां का समझ आ र सब्सक्राइब हुई है आदर्णिया सचिन टेंडूल कर जी जिनको सभी युवक आइडल मानते हैं और आदर्णिया लत्ता मंगेशकर जिनके स्वर में स्वरस्वती विराज मानें ऐसे दोन महान हस्तियों को आज उनके ओपर चौकसी लगाके एफायर दाखिल करेंगे अग ट्वीट करते हैं इसलिए इन्होंने विरोध दिखाया करके इनके ओपर इंक्वाइरी होनी चाहिए और इनके ओपर केस गुना दाखिलोना चाहिए यह महाराश्त्र की सरकार कर रही है जिने भारत रतन और ये रतनों से हमने सचीन टेंडूल कर जी को पद्म भूशन दिय गया लत्ता मंगेशकर जी को भारत रतने दिया गया है सबसे इस जो बोल सकते हैं सबसे बड़ा अगर देश में किसी को दिया गया है तो मुझे लगता लता मंगेशकर जी के ओपर इंक्वाइरी बिठानी की सुब और उसके पीछे बोलना क्या जा रहा है कि भाज़त पने इनक्यों पर दबाव लाएं कि इन्हों ने ट्वीट किया है मुझे लगता है कि एक मिनेट और दे दना चाहिए हमारे जैसे लोगों पर अन्या है मत कीजिए सरकार पीज आप से एक ऐसी कठीन पर कि सांकी सो मज एव्लीबडी इस हेल्पिंग मी कि और ऐसी कठनाईयां से जा रहा मेरे जिले के तीन लाग से जादा किसानों को पीएम किसान सम्मान निधी द्वारा एलोड किये गए प्रती व्यक्ति कियो है अपाजी आप पंजाबी भी बोलांगे बोलांगे छे हजार रुपे मिले पीएम फसल बीमा योजना से महराश्च पिछले साल एक करोड से जादा किसानों ने इसका लाब लिया और किसानों को बीमा प्रत्वी प्रत्व यह करोड जस्त लास प्लीज गूँदी ताम यूदा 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 मिन द्वारा बीर द्वारा प्लीज, प्लीज, सार मुझे बता, I know I am the only person you, सर लास्ट, किसान रेल के माध्यम से, मैं रेल मंत्री जी का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद करना चाहूंगी, कि की करोना पिरेड में किसान रेल के माध्यम से महाराश्र के किसानों को विशेश लाब मिला, सौ किसान रेल से माध्यम से महाराश्र के किसानों ने करोना काल में सबजी और पलों के अच्छे दाम पर बेचे गए, मुझे ये बताते हुए अतंत खुशी होती है कि महाराश्र के किसान द्वारा उगाए गए, 1100 तंद से अभिक अनार किसान रेल द्वारा देश भर में मंडियों में बे करमचारी सभी को सभी का आभार व्यक्त करती हूं ऐसे कठीन परिस्तितियों में आगे रहे पर लोगों की रक्षा करने वाले टेंपरवेरी करमचारी को permanent किया जाए ऐसी आपचे में विनंती करती हूं और free vaccine और doctor को ध्यान में रखते होए सभी को vaccine देने का जो काम ये पंतवदायन जी ने किया है और ये सरकार नहीं किया इनका में दिल बहुत धन्यवाद करती हूं